नमस्कार, जय हिंद साथियों। REET 2021 परीक्षा में आने वाला संभावित सवाल। इस वीडियो में दो सवाल बताऊंगा मैं आपको। दो सवालों के साथ में तीन फैक्ट बताऊंगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ से सवाल है जो पूछा जा सकता है। पहला सवाल देखिए, बाबर ने अपने आकलन के अनुसार किस भारतीय बाबर ने अपने आकलन के अनुसार किस भारतीय शासक को भारत का शक्तिशाली शासक बताया? बाबर ने किस शासक को, कौन सा भारतीय शासक था जिसको शक्तिशाली बताया कि यह सबसे शक्तिशाली है? राजा बीरमदेव, राजा विष्णुदत्त, राजा कृष्णदेवराय या फिर राजा बाज बहादुर। तो बाबर ने किसको बताया था सबसे पावरफुल? वो बताया था अपने से राजा कृष्णदेवराय को बताया था कि यह सबसे पावरफुल है भारतीय शासक। अगला सवाल देखिए, बाबर ने तुलुगमा युद्ध पद्धति किन से सीखी? जो बाबर ने युद्ध में तुलुगमा पद्धति का उपयोग किया था वो किन से सीखी थी? उज्बेकों से, ईरानियों से, तुर्कों से या फिर कुस्तुनतुनियों से? क्या होगा उत्तर? उत्तर हो जाएगा ए, उज्बेकों से सीखी थी। तो ध्यान रखिएगा, नीचे फैक्ट भी है। तुलुगुमा पद्धति किन से सीखी? उज्बेकों से। ईरानियों से क्या सीखा था उसने? बाबर ने बंदूकों का प्रयोग सीखा, ठीक है। तुर्कों से क्या सीखा? गतिशील घोड़ों का संचालन सीखा था तुर्कों से। और कुस्तुनतुनियों से तोप खाने का प्रयोग है जो सीखा था। तो ये थे इंपॉर्टेंट सवाल। वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और पहली बार देख रहे हैं चैनल को, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लीजिए। प्लेलिस्ट में जाइए, सभी विषयों के to the point फैक्ट टू फैक्ट video आपको मिल जाएंगे जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। फिर मिलता हूँ।